जी, कब जवाब देंगे इंदु प्रकाश जी? कौन इंदु प्रकाश जी? नोएडा अथॉरिटी के OSD इंदु प्रकाश जी। बार बार संपर्क किया मगर कोई जवाब नहीं मिला। किस मामले का जवाब और किस बात को लेकर जवाब? मसला सीधे तौर पर जुड़ा है उन चमचमाते होर्डिंग से जो आप नोएडा दिल्ली के बॉर्डर्स पर देखते होंगे, जिसकी बानगी कालिंदी कुंज पर हमने आपको कई बार दिखाई, कई बार बताई, लेकिन उस होर्डिंग्स का सच क्या है ये आज तक किसी को मालूम नहीं चला, या मालूम है या फिर जानकर अनजान बन गए। आखिरकार ये कहानी है क्या? बार-बार संपर्क करने के बावजूद भी जवाब ना मिलना। इंदु प्रकाश जी आखिरकार कब देंगे विज्ञापनों का हिसाब? सिंचाई विभाग की आखिरकार भूमिका क्या है? यही तो सवाल था, यही तो सवाल था कि आखिरकार दिल्ली और नोएडा के बॉर्डर पर जो विवाद है उसकी कहानी, उसकी सच्चाई क्या है? आखिरकार सीमा विवाद का किसका आखिरकार कैसे फायदा मिल रहा है और किसकी शह पर लगे हैं ये अवैध होर्डिंग्स, अगर अवैध हैं तो। आज इसी मुद्दे पर वो ऐसे खुलासे हम आपके सामने करेंगे जिसे सुनकर आप भी हैरत में आ जाएंगे, कहेंगे कि वाह, क्या वाकई में ऐसा भी हो सकता है। और आखिरकार ये सच जिसको लेकर सवाल खड़े होते रहे, क्योंकि बात नोएडा अथॉरिटी की है और नोएडा अथॉरिटी का मैं जिक्र करूं तो जो नोएडा अथॉरिटी की सीईओ है रितु माहेश्वरी, कोई दो राय नहीं, एक बेहतरीन अधिकारी है, एक बेहतर अफसर है। वो अधिकारी जो ग्राउंड जीरो पर काम करती हैं, मेहनत करती हैं, लेकिन क्या उनकी मेहनत पर अथॉरिटी के अधिकारी ही पलीता लगा रहे हैं? यह सवाल यक्ष प्रश्न है और इस सवाल का जवाब आज तलाशेंगे भी और कुछ ऐसे तथ्य हम आपके सामने रखेंगे जिसे सुनकर आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। और हम क्यों कह रहे हैं कि इंदु प्रकाश जी जवाब दें, जवाब देना भी चाहिए, क्योंकि हमारा सिर्फ इतना कहना है कि पद पर बैठा हुआ व्यक्ति ही जवाब देगा, चाहे वो इंदु प्रकाश जी हो या फिर कोई और हो। जो पद पर होता है जवाब उसी को ही देना होता है। तो आपको बता दें कि इस वक्त हमारे साथ हरीश असवाल जी हैं, हमारे वरिष्ठ सहयोगी हैं।
और वो बताएंगे आपको कि आखिरकार ये कालिंदी कुंज से नोएडा तक पर लगे होर्डिंग्स के असली किस्से क्या हैं। हरीश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद जी।
हरीश जी, ये कालिंदी कुंज पर जो लगे होर्डिंग्स हैं, इसको लेकर News World India ने तमाम सवाल उठाए, बार बार सवाल उठाए, लेकिन अब ये जो तथ्य हैं इसके खुलासे अब तक नहीं हुए और इंदु प्रकाश जी की तरफ से कोई जवाब नहीं दिया जाता।
जी।
ये कहानी है क्या?
असल में क्या है कि इंदु प्रकाश जी से पर्सनली मैंने भी मैंने भी उनको कई बार अवगत कराया, उनको व्हाट्सएप द्वारा मैसेज भी भेजे, मैं आपको दिखाता हूँ अभी, और पर्सनली ऑफिस में भी गया, उनको बताया इस बारे में कि आपके यहाँ अवैध विज्ञापन चल रहे हैं। जो उन्होंने सरसरी निगाह से मेरे को बोला हाँ ठीक है, कल तक सब हट जाएंगे। हटे भी, ऐसा नहीं कि नहीं हटे, उनके कहने से हटे भी, एक दिन, दो बार, तीन बार। पर क्या होता है कि जब तक हम टाइट रहते हैं, हम लोग इसको खबर को बनाते हैं, तब तक तो वो विज्ञापन नहीं चलते। जब वो देखते हैं कि अब शायद News World India इस पर नहीं देख रहा है, तो विज्ञापन लग जाते हैं। पर इस बारी तो इस तरह मतलब मौसम खराब रहा, सब तरफ से देखा जाए हर जगह पूरे देश में एक मौसम ऐसा था। और होर्डिंग का सबसे बड़ी बात है कि आपको कई जगह देखने को मिलेगी होर्डिंग के गिरने से कहीं मौत भी हो गई। तो और दूसरी चीज़ पॉलिसी के अंडर में नहीं आता, यूनिपोल पॉलिसी में ही नहीं आता, नहीं, नोएडा अथॉरिटी की पॉलिसी में ही नहीं है, एनएचआई की पॉलिसी में नहीं है कि यूनिपोल आप सड़क पे लगा सकते हो।
पॉलिसी में ही नहीं है। नहीं तो फिर ये दरअसल जो विवाद है वो, क्योंकि जो दर्शक नहीं जानते उनको भी प्लीज जरा अगर आप समझा पाएं कि विवाद क्या है।
दर्शक को अब असल में क्या है कि ये दो लोगों के बीच की बिजनेस बोलूंगा मैं इसको, दो लोगों के बीच का बिजनेस है, एक बिजनेस है नोएडा अथॉरिटी और कॉन्ट्रैक्टर के बीच का बिजनेस है।
बिजनेस है,
और कॉन्ट्रैक्टर अवैध भी हो सकता है और वैध भी हो सकता है, ठीक है।
ठीक,
तो दो लोगों के बीच का बिजनेस है, तो आम जनता को इसके बारे में नहीं पता लगता है कि ये क्या है।
मतलब कैसे?
ये होर्डिंग जो है ना, होर्डिंग का डायरेक्ट आपसे, आप आम जनता से आपका कोई सरोकार नहीं है इससे।
ठीक,
होर्डिंग से क्या फर्क पड़ता है आपको आम जनता को? उनका विज्ञापन लगे हैं, ठीक है, बढ़िया है, वीडियोकॉन का इसका उसका विज्ञापन लगा है, लोगों को सिर्फ जानकारी मिल रही है, पर किसी को ये नहीं पता है कि इसके पीछे खेला कितना बड़ा है।
हम्म, हम भी कई बार गुजरते हैं सड़कों पर, देखते हैं होर्डिंग्स लगे हुए हैं, कभी इस तरह का ध्यान नहीं गया।
हाँ, तो उसमें होर्डिंग का जो है ना, सरकार की तरफ से आप बोलते हैं ना कि आप अगर हवा में कोई भी चीज़ लगाओगे तो इसका मतलब ये नहीं कि फ्री है। फ्री की राजनीति जो है वो कहीं और होती होगी, पर uttar pradesh के अंदर फ्री कुछ भी नहीं है इस तरह का।
हम्म,
होर्डिंग जो है अगर आपने लगाया तो आपको सरकार को उसको रेवेन्यू देना पड़ेगा और बाकायदा परमिशन लेके, ऐसा नहीं कि आपने लगा दिया मैं सरकार को कुछ देना चाहता हूं, ऐसा नहीं है।
ठीक, हम्म,
आप कोई नहीं होते हो कि सरकार को आप दे, सरकार आपको चिन्हित करेगी कि हाँ हमने आपको कॉन्ट्रैक्ट दिया है, अब आप होर्डिंग लगा सकते हो, इतना पैसा आप जमा कराइए।
उदाहरण के तौर पर जैसे दिल्ली के तमाम बॉर्डर्स हैं, ये तो एक छोटी सी बानगी है कालिंदी कुंज पर लगे हुए ये होर्डिंग्स।
हम्म हम्म
इसके पीछे की दरअसल विवाद क्या है, ताकि इस बात को हम समझ पाए कि नोएडा अथॉरिटी जानकर भी आंखें मीच लेता है और इंदु प्रकाश जी कुछ कहते भी नहीं उसको लेकर।
ये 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 बहुत, हाँ, ये आपने बहुत बढ़िया प्रश्न उठाया। इसमें असल में क्या है कि सीमा विवाद जो है ना, कि दिल्ली नोएडा बॉर्डर, गाजियाबाद बॉर्डर, जहां पर भी बॉर्डर है, बॉर्डर पे क्या होता है कि आप 20 मीटर 30 मीटर पहले पोल लगा दीजिए, तो वो किसकी तरफ देख रहा है, गाजियाबाद की तरफ फेस कर रहा है, दिल्ली की तरफ फेस कर रहा है।
हम्म, ठीक, हम्म,
तो उनका कहना है कि दिल्ली की तरफ फेस कर रहा है तो दिल्ली वालों को ये जाने, दिल्ली वाले कैसे जानेंगे? वो बोलते हैं कि ये यूनिपोल तो आपकी सड़क पे लगा है, मेंटेनेंस आप कर रहे हो, हम कैसे जाने।
हम्म,
तो इस विवाद का जो फायदा है वो अधिकारी और वो कॉन्ट्रैक्टर जो अवैध है, वो दोनों इस बात का उठाते हैं।
हम्म, हम्म,
और सबसे बड़ी बात बताऊं कि इस, इसके अंदर वाद विवाद के अंदर खेला कोई छोटा मोटा नहीं है। एक होर्डिंग की कीमत अस्सी हजार रुपए से स्टार्ट होती है, डेढ़ लाख रुपए तक जाती है।
यानी लाखों का खेल है,
लाखों का नहीं करोड़ों का खेल है, करोड़ों का खेल है।
करोड़ों का।
अगर आप इसकी पूरी जानकारी लें तो करोड़ों का खेल है। एक होर्डिंग अगर 80 से डेढ़ लाख रुपए तक जाता है तो कालिंदी कुंज, आप सेक्टर, आ, सेक्टर वन से जो दिल्ली की तरफ जो जाता है वो वाले रास्ते पे देखेंगे, गाजियाबाद के इलेक्ट्रॉनिक सिटी के रास्ते पे देखेंगे, ये तमाम जितने भी विवादित क्षेत्र हैं वहां पर ये होर्डिंग्स आपको देखने को मिलेंगे।
हम्म, तो यानी जिम्मेदारी नोएडा अथॉरिटी की है।
आप इनसे रेवेन्यू जोड़िए, इसमें नोएडा अथॉरिटी नहीं है, नोएडा अथॉरिटी के अधिकारी और वो जो इस तरह के कॉन्ट्रैक्टर हैं जो अवैध काम करते हैं, मैं तो बोलता हूँ कुछ नहीं कीजिए आप, आप सीधा सा एक एफआईआर दर्ज कीजिए, किसकी, जिसका होर्डिंग पे ऐड लगा है।
हम्म,
पहला, वो अपना बिल बिलाता हुआ सीधा जाएगा कि साहब मुझे तो विज्ञापन इस कॉन्ट्रैक्टर ने दिया है, ये इसका एग्रीमेंट है।
ठीक।
दूसरी एफआईआर दर्ज कीजिए उस पर, वो बिल बिलाता हुआ जाएगा साहब मैं तो इनकी परमिशन से गया था। तो तीन आदमी आपके पास तुरंत पकड़ में आते हैं और करोड़ों का जो खेला है वो खुलता है।
अच्छा, ये जी, ये बड़ा दिलचस्प किस्सा है कि इंदु प्रकाश जी को इस बात का पता भी है, वो जानकर भी अनजान है, और फिर इंदु प्रकाश जी इस पूरे मसले को लेकर क्यों कुछ नहीं कहते, और वो भी इस बात को जानते हुए भी। ये बात हम क्यों कह रहे हैं, मैं एक छोटा सा उदाहरण आप लोगों को देता हूं कि जब News World India ने कई बार, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार इंदु प्रकाश जी को इत्तला किया कि यह विवाद है, तो उन्होंने भी स्वीकार किया, उन्होंने भी इस बात को स्वीकार किया कि विवाद है। लेकिन जब उनसे फोन पर संपर्क साधा गया तो उन्होंने कहा कि अभी मैं लंच कर रहा हूं, बाद में बात करना। फिर हमने उसके बाद फिर फोन किया, फिर उनसे जब बातचीत की, उसका ऑडियो क्लिप मैं आपको सुनाना चाहूंगा, क्योंकि हमारी जिम्मेदारी है कि जो पद पर बैठे हुए व्यक्ति हैं इंदु प्रकाश जी, उनको इस बारे में इत्तला किया जाए। और जी
इसमें, इसमें मैं थोड़ा सा बात आपकी रखूंगा। आपने इंदु प्रकाश जी, आरपी सिंह साहब को फ़ोन मिलाया था जो लंच ही कर रहे थे तीन बारी से।
हम्म, जी,
आरपी सिंह साहब को जो डीजीएम है और विज्ञापन में उनकी जिम्मेदारी उनकी बनती है। सबसे पहले जिम्मेदारी देखो रितु महेश्वरी जी की बनती है, जिनके नीचे ये सब कर्मचारी काम कर रहे हैं, जिनके आदेश पे काम कर रहे हैं।
हम्म,
मगर रितु महेश्वरी जी की जो छवि है, जिस तरह से उनकी कार्यशैली है नोएडा के अंदर, मतलब उनको जगह जगह पर देखा जा सकता है कि वो किस तरह से मेहनत कर रही हैं, काम कर रहे हैं।
बिल्कुल,
पर किसी की मेहनत पर पलीता लगाने का जो काम ये अधिकारी कर रहे हैं, आप सोच नहीं सकते कि वो कितना भी, वो महिला कितनी भी मेहनत कर ले, इस तरह के काम, इस तरह के कार्य जो बिल्कुल खुले आम भ्रष्टाचार को बोर्ड लगा के बोलते हैं ना, भ्रष्टाचार खुले आम, आपको जीभ लग, हाँ खुला खेल फर्रुखाबादी, जीभ निकाल के चिढ़ा रहा है कि लो भैया मैं तो कर रहा हूँ यहाँ, उखाड़ सको तो उखाड़ लो।
हम्म। खुला खेल फर्रुखाबादी। हम्म। हम्म।
वो
अच्छा, ये, ये जो पोल्स लगे हुए हैं इसकी भी एक दिलचस्प कहानी है, वो आगे आपको बताएंगे, लेकिन जरा सुनिए जब उनसे बातचीत की तो क्या कुछ कहना था उनका।
हाँ नमस्कार।
सर news world india से बोल रहा हूँ, आपसे अभी बात हुई थी ना सर?
हाँ हाँ।
आ, सर आपसे अब बात हो जाएगी, आप कह रहे थे ना लंच कर रहा हूँ मैं, बाद में बात कर लेना।
अभी थोड़ी देर में मिलाता हूँ मैं।
सर दो मिनट सिर्फ बात करनी थी सर।
हाँ कोई बात नहीं, मिला लेंगे, चिंता ना करिए।
आ, कितनी देर में मिलाऊं सर?
पंद्रह मिनट बाद।
पंद्रह मिनट बाद। ठीक है सर, पंद्रह मिनट बाद मिलाता हूँ।
और दिलचस्प बात यह है क्योंकि हमें अपनी अपनी जिम्मेदारी का एहसास है, इसलिए हमने कोशिश की उनको अवगत करवाने की कि यह समस्या है, और 15 मिनट के बाद हमने कई बार उनको फोन किया, लेकिन उसके बाद कभी फोन नहीं उठा। तो आखिरकार मसला है क्या, यही हम समझना चाह रहे हैं कि सच्चाई क्या है इस होर्डिंग्स की, और इसको बताने में नोएडा अथॉरिटी को दिक्कत क्या है, क्योंकि पारदर्शिता का जिक्र और हवाला तो सरकार भी देती है, जीरो टॉलरेंस की सरकार है, तो फिर नोएडा अथॉरिटी को यह सच बताने में दिक्कत क्या है कि कालिंदी कुंज पर लगे हुए इन होर्डिंग्स का सच क्या है जिसमें लाखों करोड़ों के वारे न्यारे हो रहे हैं। वही बात मैं हरीश जी आपसे समझने की कोशिश कर रहा था, ये तो मसला सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार का नहीं है, यहां पर जान भी खतरे में है कि नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल, अगर ये किसी के ऊपर गिर गया, और ऐसे हुआ है आपका नोएडा एक्सटेंशन में ऐसा हुआ है, एक लड़की के ऊपर गिरने से उसकी मौत हो गई थी।
हम्म। जी।
अब आप सोचिए कि एक व्यक्ति के जाने से आपकी गिनती में तो आप, क्योंकि आप थर्ड पर्सन है, आपकी गिनती में एक व्यक्ति गया, पर एक व्यक्ति के जाने से उसके पूरे परिवार पे जो बीतती है उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा?
हम्म। बिल्कुल।
क्या घटना का इंतजार करना चाहिए कि घटना हो तो इस पे एक्शन हो? ये सबसे बड़ा सवाल है कि
नहीं तो फिर अगर इतनी बड़ी समस्या है तो फिर सर, सरकार की तरफ से या अथॉरिटी की तरफ से इसको लगाया क्यों गया है? यूनिपोल क्या इजाजत है या फिर नहीं?
लगाया ही लगाया नहीं गया, ये अवैध है, पूर्णतः अवैध है। ये हमने इसको कई बारी इसको कोशिश करी कि भैया आपका ये अवैध विज्ञापन है, आप इसको जड़ से काटिए, इन पोलों को जड़ से उखाड़िए।
हम्म। हम्म।
पर क्या होता है, ये सिर्फ विज्ञापन फाड़ते हैं और वो छोड़ देते हैं ताकि किसी दिन पोल लगा रह गया, एक महीना भी चल गया तो अपना 10-20 लाख रुपए आ जाते हैं, और वो सीधा सीधा कॉन्ट्रैक्टर और उनके बीच में जो भी परसेंटेज रेशियो होगी इन दोनों की बंट जाते हैं।
हम्म। यानी पोल लगा रह गया। हम्म।
मैं तो सीधा बोलता हूं कि भ्रष्टाचार अगर ख़त्म करना है तो भ्रष्टाचार तुमसे नहीं हमसे ख़त्म होगा। जब तक हमसे शुरुआत नहीं होगी तब तक तुम पे नहीं पहुंच सकते।
हम्म। ये क्या संभव, क्योंकि ये जिक्र अपने आप में भी बड़ा है, हमें कोई संदेह और शक नहीं है कि रितु माहेश्वरी जी बहुत मेहनती हैं, बहुत अच्छे से अथॉरिटी को संभाल रही हैं, लेकिन हाँ।
अच्छा, इसमें मैं थोड़ा सा मैं बताऊं, हाँ, रितु महेश्वरी जी को भी मैंने व्हाट्सएप किया था, पूरे प्रोग्राम को मैंने उनको भेजा कि देखिए आपके यहाँ, तो उनका जवाब नहीं है।
हम्म।
हो सकता है उनके मोबाइल पे हज़ारों मैसेजेज आते हों, ध्यान ना दे पाए हों।
हम्म।
इस प्रोग्राम के जरिए अब शायद वो ध्यान दे दें कि कितना बड़ा खेला उनके नज़र के नीचे चल रहा है, उनका दिमाग नहीं गया होगा उनका घर।
हम्म। हम्म। कभी आपने प्रयास किया इंदु प्रकाश जी से बात करने के लिए?
हाँ, मैं कई बार, दो बारी ऑफिस में उनके गया।
हम्म।
पहले तो ऑफिस में कई बार समय से मिलते नहीं हो, जो कि आजकल एक सबसे फील्ड पे गए हैं या मीटिंग में हैं, ये इस तरह का।
हम्म।
पर हमने दो तीन बारी पूरी कैमरा टीम के साथ हमने प्रयास किया उनसे बात करने का, पर पहली बार उन्होंने रिक्वेस्ट करी कि ये नहीं चलेगा, नहीं होगा और हटा दिए जाएंगे।
हम्म।
हटा हटा भी उसके बाद, पर कुछ समय के लिए। हमने रिक्वेस्ट उनसे ये करी थी कि ये अवैध है और इससे घटना घट सकती है, आप इसको जड़ से काटिए। पर उन्होंने उस बात को उस टाइम पे सीरियसली इतना ही लिया कि कहीं ऐसा ना हो कि विज्ञापन की आंच उन तक आ जाए, तो उन्होंने विज्ञापन हटवा दिए पर बोर्ड नहीं कटवाए। जिसकी हमारी हमारी मुहिम ही ये थी कि आप बोर्ड कटवाइए, आप रोड के बीच में लगा के बैठे हैं, आप आप हमारे पीछे देख रहे हैं ना सारा कुछ, ये रोड के बीच में लगे हैं।
हम्म।
अब आप सोचिए जब हमारे हमारे पीछे ये आपको इतना इतना तो हर आदमी को नजर आएगा आज जब इस प्रोग्राम के जरिए
ये तो चंद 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 बोर्ड दिखाई दे रहे हैं, लेकिन हकीकत बानगी धरातल पर कुछ और ही है।
नहीं गिनती गिनिएगा इनकी तो कालिंदी कुंज से नोएडा तक आते कम से 20 से 25 बोर्ड हो जाते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
20 से 25 का 80 से भाग दे दीजिए, कम से कम भाग में दे दीजिए। गणित तो ये कहती है कि आप एक थोड़ा सा कम रेशो वाला निकाल लीजिए, तो आप जो सोच लीजिए कितनी रकम इनके पास आ रही है, कहाँ जा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं तो बोलता हूँ कि हम लोग भी पत्रकार हैं और पत्रकारिता में हम कितनी अच्छी गाड़ियों में बैठ सकते हैं, कितने अच्छे हम उस हवाई जहाज़ों में घूम सकते हैं, कैसे देख सकते हैं, पूरा सिस्टम बिगड़ जाता है।
हम्म।
पर इन अधिकारियों की आप ठाट बाट देखेंगे ना, आपको लगेगा नहीं ये अधिकारी की तनख्वाह कितनी होती है, एक आईपीएस अधिकारी की, एक आईएएस अधिकारी की तनख्वाह।
अच्छा, ये हाँ। हम्म।
अगर बहुत सीनियर अधिकारी हो जाए, जो मेरे कुछ आईपीएस मेरे मित्र भी हैं और बहुत अच्छे, तो अगर मैं 2010-11 बैच के आईपीएस की तनख्वाह निकालूं तो नब्बे हज़ार से एक लाख दस हज़ार रुपये के बीच में बनती है। तो नब्बे से एक लाख दस हज़ार रुपये में क्या इतने ठाट बाट हो सकते हैं? एक आईपीएस नहीं कर सकता तो ये अगर आप इनकी बात करो तो मैक्सिमम इनकी तनख्वाह लाख रुपए के आसपास होगी।
बिल्कुल।
इनके ठाट बाट देखेंगे आप इन अधिकारियों के तो आपको समझ में आ जाएगा कि भैया किसी वीवीआईपी से मिलने जाना है आज।
हम्म।
तो ये बड़ी वो दिलचस्प कहानी है इन लोगों।
ये, ये आपने, क्योंकि इस पूरे प्रकरण में कोई जेई की भूमिका भी तो होती होगी।
हाँ, जेई जेई की बिल्कुल, जेई की बहुत बड़ी भूमिका होती है। फील्ड रिपोर्टर तो वही होता है भाई, फील्ड से उसने ही बताना है कि हाँ हाँ साहब जो news world india चला रहा है या कोई भी अदर चैनल चला रहा है वो हाँ सच है या झूठ है।
हम्म।
तो हमने जेई को भी संपर्क साधा इसमें।
हम्म।
जेई से जब हमने पूछने की कोशिश की तो उसने पहली बार तो कहा कि ठीक है साहब मैं हटवा रहा हूँ।
हम्म।
दूसरी तीसरी बार जब दोबारा होने लगे तो वो भिन्नाते हुए बोला कि साहब मेरे सीनियर से बात कर लीजिए, आप अधिकारी से मेरे बात कर लीजिए।
अधिकारी से।
और इंदु प्रकाश जी से बात कर लीजिए, आरपी सिंह साहब से बात कर लीजिए।
अधिकारी का मतलब तो कुछ अच्छा, यानी इंदु प्रकाश और आरपी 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 सिंह साहब दोनों का ही जिक्र कर रहे थे।
हाँ जी बिल्कुल। तो मतलब आरपी सिंह साहब, हाँ हाँ जी, दोनों का जिक्र करते हैं उनके जेई साहब, और बोलते हैं कि आप उनसे बात करिए।
हाँ,
जेई साहब का नाम शायद मैं अभी नाम भूल रहा हूँ उनका, नवीन, नवीन जी, बिल्कुल सही पकड़ा।
नवीन।
तो नवीन जी जो हैं उन्होंने सीधा बोला मेरे इंदु प्रकाश जी मेरे सीनियर OSD हैं, उनसे आप बात कर लीजिए, आरपी सिंह साहब से बात कर लीजिए।
हाँ जी।
तो हमने उनसे पूछा बात क्या करनी है, तो अवैध है, आप उनको हटवाते क्यों नहीं हो?
हम्म
तो उनके शब्दों का मायने अगर निकाले जाएं तो उनका मायने सीधे से उनके, उनके अगर उनकी जानकारी में है तो मैं कौन होता हूँ, और उनकी जानकारी के बिना ये हो नहीं सकता, और उनकी जानकारी के बिना मैं हटा नहीं सकता, तो आप उनसे बात कर लीजिए।
हम्म हम्म। कहीं ऐसा भी तो हो सकता है, क्योंकि मैं ये जिक्र इसलिए भी कर रहा हूं कि हो सकता है कि इसका रेवेन्यू जो है वो सिंचाई विभाग के पास जाता हो।
हम्म। नहीं नहीं साहब, जो सिंचाई विभाग से पास होते हैं वो सिंचाई विभाग और नोएडा अथॉरिटी दोनों को उसका रेवेन्यू आता है।
हम्म
ऐसा नहीं है कि सिंचाई विभाग ही रेवेन्यू लेगा, नोएडा अथॉरिटी नहीं लेगा। जो भी विज्ञापन सिंचाई विभाग द्वारा पास होंगे या जितने भी होर्डिंग्स वो बोलेंगे उसका एक कॉपी नोएडा अथॉरिटी का आती है, तो दोनों ही उस रेवेन्यू को शेयर करते हैं कि इतना रेवेन्यू आप दस हज़ार रुपये यहाँ दीजिए, पाँच हज़ार रुपये वहाँ दीजिए, और उसके बाद विज्ञापन आप चला सकते हैं।
हम्म जी। यानी विज्ञापन माफिया जो है ये भ्रष्टाचार का एक नया तंत्र है।
विज्ञापन माफिया एक ऐसा वह काम है, बोलते हैं ना, इसमें आम जनता को पता नहीं लगेगा कि कितना बड़ा खेला हो गया इसके अंदर।
हम्म
अब आपको मैं इंदु प्रकाश जी को मैं दोबारा से याद दिला दूं इस प्रोग्राम के माध्यम से, एक करोड़ तीस लाख रुपए की एक रिकवरी का मैं इनके पास लेटर लेके गया था विज्ञापन का, तीस लाख रुपए का, जो कि इन्होंने कहा था मैं दिखवाऊंगा इसको।
एक करोड़ तीस लाख। रिक, अच्छा वो रिकवरी का जो आपने जिक्र किया वो वो है, मैं चाहूंगा प्लीज प्ले करिएगा जरा वो रिकवरी का ऑर्डर जो था एक करोड़ तीस लाख, और इसको भी मैं आपसे समझना चाहूंगा और मैं अपने सहयोगी से चाहूंगा जरा प्लीज उसको प्ले करिएगा।
हाँ जी जी बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी। हम्म।
और वो जो रिकवरी का जिक्र किया गया ये देखिए, और ये जो है बकायदा रिकवरी के आदेश हैं, जरा कुछ बता पाएंगे हरीश जी ये क्या है?
ये एक ऐसा माफिया है नोएडा के अंदर कि घुमा फिरा के अगर आप नोएडा में घूमेंगे ना तो किसी से ही पूछेंगे तो एक ही व्यक्ति के सारे होर्डिंग्स नजर आएंगे, एक ही एक ही व्यक्ति के, चाहे फुटओवर हो या आपके यूनिपोल्स हो या कहीं पे ये टॉयलेट ब्लॉक्स हो, सब जगह एक ही व्यक्ति के।
हम्म हम्म एक ही व्यक्ति के। हम्म
मतलब उसकी फर्म के नाम चार हो सकते हैं पर व्यक्ति उसके पीछे एक ही है।
हम्म हम्म
अगर जांच होनी चाहिए तो इसकी भी होनी चाहिए, एक ही व्यक्ति को सारे टेंडर कैसे मिलते हैं, पहली चीज।
जी। हम्म
दूसरी चीज, इस पे 2018 की ये रिकवरी निकली हुई है, अठारह की, 2022 आ गया, चार साल में, और चार साल में वो विज्ञापन पे विज्ञापन लिए जा रहा है और उसके बावजूद इसकी इसकी अभी तक जब हमने इसका फाइल का पता लगाने की कोशिश करी तो नोएडा अथॉरिटी से ये फाइल ही गायब है, फाइल गायब है।
2018 की, ये तो 2022 आ गया। हाँ, फाइल गायब हो गई।
सोचिए कि एक करोड़ तीस लाख रुपए की फाइल ही गायब कर दी गई, मगर ये कॉपी हमारे पास थी, इस कॉपी को तो झुटला नहीं सकते थे।
हम्म हम्म हम्म
इसमें बाकायदा इसमें इसमें आप देखेंगे तो इसमें बाकायदा सरकारी वो है, डाक डाक लगी है।
जी।
तो आप सोचिए कि मतलब कितना बड़ा खेला चल रहा है कि किसी को बचाने के लिए फाइल तक गायब कर दी जाती है। और एक आदमी जो आम आदमी जो अगर लाख रुपए का भी लोन ले लेना भाई साहब, तो उसके घर में पुलिस भी भेज दी जाती है, उसके दो बाउंसर भी आ जाएंगे, सब कुछ होगा उसके घर पे, पर एक करोड़ तीस लाख रुपए की फाइल को ही गायब कर दिया जाता है।
हम्म। हम्म और दो बाउंसर भी आएंगे। हम्म। यानी रिकवरी तक नहीं हुई।
रिकवरी तो छोड़िए, फाइल ही नहीं है तो रिकवरी कहां से? तो उनका अब इस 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 डिपार्टमेंट का सबसे बड़ा खेला देखिए, इस डिपार्टमेंट में जो भी गया, एक इससे पहले एस सी मिश्रा जी हुआ करते थे, विज्ञापन पे बहुत बड़ा नाम और बहुत बड़ा खेला उनके ऊपर बोला जाता है कि किया गया है।
हम्म। हम्म।
ये सारे श्रेय उनके दिए हुए हैं, ये उनके समय की फाइल है जो गायब है, आज उनके ऊपर जांच भी चल रही है, अन्य अन्य प्रकरणों में जांच चल रही है।
हम्म।
ये भी जांच जब धीरे धीरे प्रकरण एक खुलेगा तो उसके बाद दूसरे भी खुलेंगे।
हम्म।
एस सी मिश्रा जी की देन है कि जहाँ से ये फाइलें गायब हुई, उनके डिपार्टमेंट था, जो मेरे मैंने अपने अपने सोर्सेज से पता लगाया कि उनके समय से ही ये फाइल गायब कर दी गई थी।
जी।
तो कहीं ना कहीं उनकी भी भूमिका बड़ी महत्वपूर्ण है।
अच्छा ये रसूख, अच्छा ये आ, क्योंकि नोएडा अथॉरिटी कहते हैं कि आप यहां आ जाइए बस, फिर उसके बाद ऐश ही ऐश, बल्ले ही बल्ले, और रसूख अलग और पद अलग और रुतबा अलग।
हाँ, ये तो खैर है। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
और मैं इस बात को इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कई अधिकारी ऐसे भी तो होंगे, क्योंकि सरकार की एक पॉलिसी भी है कि तीन साल आपको उसके बाद ट्रांस
कई अधिकार, हाँ बिल्कुल सरकार की पॉलिसी है, जब से योगी आदित्यनाथ जी आए हैं तब से उन्होंने एक पॉलिसी करी। पहले सारी सारी अथॉरिटी को मर्जर किया उन्होंने, सबसे बड़ी बात है।
हम्म।
पहले पहले क्या होता था कि नोएडा अथॉरिटी का एम्प्लॉय नोएडा अथॉरिटी में ही लगता था और वहीं से रिटायर हो जाता था।
अच्छा काम था। हम्म।
तो वो उन्होंने ये पॉलिसी को ख़त्म किया, उन्होंने सभी अथॉरिटीज़ को मर्जर किया। चाहे आप यहाँ से आप uttar pradesh की कोने में कोई भी अथॉरिटी है वहाँ भी आपका ट्रांसफ़र हो सकता है।
हम्म।
अब कुछ अधिकारी अपना सोर्स वोर्स लगा के आ जाते हैं और नोएडा अथॉरिटी में आपका तीन साल का पॉलिसी है, तीन सबसे मलाईदार पोस्ट, मतलब ये समझ लीजिए कि एनसीआर में नोएडा बोला, नोएडा का आपने एक ऐड सुना होगा, नोएडा है स्वाभिमान, यूपी का स्वाभिमान, यूपी का अभिमान।
हम्म। सबसे मलाईदार है। हम्म। हम्म। हम्म।
तो अभिमान और स्वाभिमान पे ऐसा पलीता लगा रहे हैं बैठ के यहाँ पर। तीन साल की पोस्टिंग होती है, फिर क्या जुगाड़ पानी करते हैं ये लोग, चार साल पाँच साल बीत जाते हैं।
हम्म।
कई अधिकारी हैं, अगर नाम लेने जाएंगे तो प्रोग्राम बहुत लंबा खिंच जाएगा आपका।
हम्म।
तो तीन साल पाँच साल, तीन साल तो मिनिमम बहुत सभी को हो चुके हैं। इंदु प्रकाश जी को भी तीन साल पूरे हो चुके हैं अब, जो अगर रहे होंगे तो एक दो महीने बाकी होंगे, बाकी ये है कि हाँ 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 तो तीन साल में ही इन अधिकारियों के पांव इतने जम जाते हैं कि ये बिल्कुल लोकल जैसे हो जाते हैं।
हम्म। जी। मतलब तीन साल उनके भी होने वाले हैं। हम्म।
जैसे ये गली भी अपनी, वो गली भी अपनी, सब गलियों में इनका मतलब डंका बजने लगता है।
अच्छा, अब आ, कुल मिला के, क्योंकि कार्यक्रम में खत्म कर रहा हूं मैं, आखिरी सवाल, इसका रास्ता क्या है? इसका रास्ता हम्म।
रास्ता इसका एफआईआर है, इसकी सबसे इसका रास्ता इसकी एफआईआर है। रितु महेश्वरी जी से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि इसमें एफआईआर दर्ज करें। अब विज्ञापन हटाने पर ना काम करें, विज्ञापन हटेगा कल सुबह, हम हो सकता है हमारा प्रोग्राम चलने के बाद ये विज्ञापन हट जाए, पर किसके और फोटो उनको चाहिए होगी कि इनके ऐड लगे थे, तो वो फोटो हमसे ले लीजिए, हमारे प्रोग्राम के जरिए लिए, उन सब पे एफआईआर दर्ज करें।
हम्म। जी।
अपने आप चेन सामने आ जाएगी।
हम्म, यानी एक लंबी चेन है,
लंबी चेन नहीं, तीन लोगों की चेन है, जिसका विज्ञापन चल रहा है वो, जिसने लगवाया वो, और जिस अधिकारी के साठगांठ से ये विज्ञापन लगे वो, तीन लोगों के।
तीन लोगों की चेन चल रहे हैं।
और सबसे पहले जब जैसी ये एक पे हो, उस पद पे बैठे हुए जो भी व्यक्ति हैं, पहली एफआईआर होते उस पद पे बैठे हुए व्यक्ति को हटा दिया जाए उससे, तो निष्पक्ष जांच होगी और आपको बिल्कुल दूध का दूध और पानी का पानी मिलेगा।
हम्म, चलिए, thank you so much Harish ji, बहुत बेहतरीन तरीके से आपने इस पूरे मसले को समझाया हमें।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका हरीश जी। ये जो पूरा मसला है, हम एक बार फिर से बिल्कुल साफ कर दें, यहां जान और माल दोनों का मसला है। और ये जो पोल लगे हुए हैं, वो पोल की हकीकत क्या है, होर्डिंग्स की हकीकत क्या है। और रितु महेश्वरी मैडम, आपसे हमारी रिक्वेस्ट है, पर्सनली हमारी रिक्वेस्ट है कि पता लगाएं। आपकी निष्ठा पर, आपकी ईमानदारी पर, आपकी छवि पर किसी को कोई संदेह नहीं है। कहीं ऐसा ना हो कि कुछ अधिकारी मिलके इसी छवि का फायदा ले रहे हो। धरातल पर आप ही के विभाग में भ्रष्टाचार का दीमक लगा रहे हो। इसीलिए हम कह रहे हैं रितु मैडम प्लीज प्लीज, हकीकत क्या है, क्योंकि जीरो टॉलरेंस की बात है, हकीकत क्या है वो बात सामने आनी चाहिए। ये होर्डिंग्स अगर रेवेन्यू नोएडा अथॉरिटी को भी मिल रहा है तब भी ये बात सार्वजनिक होनी चाहिए, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। और अगर किसी की संलिप्तता है तो जांच भी करवाइए, आपसे उम्मीद है। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।